बेबी रेंडिया 2024 ब्रिटिश ड्रामा टेलिविजन मिनी सीरीज बेबी रेंडिया एक ब्रिटिश ब्लेक कॉमेडी ड्रामा थरिला मिनी सीरीज है, जिसे रिचर्ड गैद ने बनाया और अभिनीत किया है. गैद के इसी नाम के आत्मकथात्मक वन में शो का रुपान तरन, ये सीरीज गैद के बीसमें दशक में पीछा किये जाने और यौन उत्पीरन के वास्तविक जीवन के अनुभव पर आधारित है. इस सीरीज में साथ एपिसोड है, जिनका प्रीमियर दी 11 ओफ एप्रिल 2024 को नेटफ्लिक्स पर एक साथ हुआ. कलाकार और पात्र, रिचर्ड गैद डोनी डन के रूप में, गैद का एक कालपनिक संसकरन. जेसिका गनिंग माथा स्कॉट के रूप में, एक पूर्व वकील जिसका आपराधिक अतीध है. नवा माव तेरी के रूप में, एक चिकितसक जिससे डोनी एक ट्रांस डेटिंग साइट पर मिलता है. टॉम गुडमेन हिल डेरियनो, कॉनर के रूप में, एक टेलिविजन लेखक जो डोनी को अपने संरक्षन में लेता है. शालोम ब्रून फ्रेंकलिन कीली के रूप में, डोनी की पूर्व प्रेमिका. मीना सोसान्या लिस के रूप में, कीली की माँ और डोनी की मकान मालकिन. माइकल वाइल्डमेन ग्रेक्सी के रूप में, पब के मालिक जहार डोनी काम करता है. डैनी किरेन गीनो के रूप में, डोनी का सहकर्मी. अमांडा रूट एली के रूप में, डोनी की माँ. Mark Lewis Jones Gary के रूप में, डोनी के पिता Hugh Coles Francis के रूप में, डोनी के ड्रामा स्कूल से दोस्त Alexandria Rillay Detective Kalbra, डोनी के मामले को देखने वाला जासूस Thomas Combs, अधिकारी Daniel के रूप में, एक अक्षम पुलिस अधिकारी Tom Durant Pritchard, जेसन के रूप में, एक कॉमेडी प्रतियोगिता के होस्ट Laura Smith, Glenda के रूप में, कॉमेडी प्रतियोगिता की M C. उत्पादन, विकास, श्रिंखला की घोशना डिसेंबर 2020 में की गई थी, जिसमें Richard Gadd श्रिंखला लिखने और अभिने करने के लिए तैयार थे Stephen Bonnbush को अतिरिक निर्देशक के रूप में घोशित किया गया C. श्रिंखला की घोशना के साथ ही Richard Gadd को भी कास्ट किया गया Jessica Ganin को The 26th of August 2022 को कास्ट किया गया Nava Mao को March 2023 में कलाकारों के रूप में घोशित किया गया Filmankan Filmankan August 2022 के मध्य में एडिनबग में ग्रास माकेट में शुरू हुआ London में भी Filmankan हुआ March 2023 की शुरुआत में Filmankan समाप्थ हो जाएगा स्वागत समीक्षा एग्रीगेटर रॉटन टोमाटोस पर 36 आलो चको में से 97% ने को सकारात्मक समीक्षा दी जिसकी औसत रेटिंग 8.810 थी वेबसाइट की आम सहमती कहती है निर्माता और स्टार रिचर्ड गैद द्वारा ओटो फिक्षन का एक दमदार काम बेबी रेंडियर देखने में कश्ट दायक हो सकता है लेकिन अपनी भावनात्मक जटिलता और बहतरीन अभिने से दर्शकों को भरपूर पूरसकार देता है मिटा क्रिटिक पर श्विंखला ने 10 आलो चको के आधार पर 100 में से 87 का भारित औसत स्कोर रखा है जो सार्वभोमिक प्रशंसा दर्शाता है दटैब के हैरी ब्रॉकलहर्स्ट ने शो को बिहद मज़ेदार, बिहद परेशान करने वाला और बहुत ही मार्मिक बताते हुए शो के प्रशंसकों की आलो चनाकी, उन्हें, घ्रिनित, करार दिया क्योंकि उन्होंने, माथा, चरित्र पर आधारित वास्तविक महिला को उजागर करने का प्रयास किया और अनुमान लगाया की कौन से सोशल मीडिया अकाउंट वास्तविक व्यक्ति के हो सकते हैं शो के कालपनिक पात्रों की वास्तविक जीवन की प्रेवनाओं के बारे में आगे कि सिध्धान्त ओनलाइन सामने आने के बाद, गेड ने एप्रिल 2024 में दिये गए एक बयान में शो के प्रशंसकों से किसी भी तरह की अटकले बंद करने को कहा चरित्र डेरियन के वास्तविक जीवन के समकक्ष होने का जूठा आरोप लगाये जाने के बाद, थेटर निर्देशक सीन फोले ने पुलिस को जूठे आरोपों की सूचना दी इसके चलते पुलिस जाच हुई गैध ने पुष्टी की की फोले चरित्र डेरियन के पीछे नहीं थे ऐसे ही, इंफॉर्मटिव विडियोस सबसे पहले आपके पास पहुचने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले